नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। देखो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमारा कल का मंडे का जो डिस्कशन था मिस हो गया था उसके बारे में, उसी से रिलेटेड हमारा ये वीडियो रहने वाला है। और जो आज का है वीडियो, ठीक है ना, आज का जो कंटेंट है वो आपको शाम तक मिल जाएगा या रात तक मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली कल का वीडियो क्यों नहीं बन पाया था उसका रीज़न मैंने देखो डाल दिया था। आप Telegram Channel ज्वाइन कर लो, ठीक है ना। Telegram Channel ज्वाइन अगर कर लोगे तो उससे क्या होता है, मैं शॉर्ट नोटिस में अगर आपको कोई अपडेट देना चाहूँ तो एक तो वो मिल जाता है, दूसरा आपको जो भी हाईलाइटेड PDFs होती है वो वहीं पे अवेलेबल होती हैं और इजी गोइंग रहता है थोड़ा। अच्छा, एक चीज़ और कि वो हाईलाइटेड PDF है ना, वो 24 आवर्स के लिए अवेलेबल होती है, उसके बाद में उसको हटा दिया जाता है क्योंकि फिर बाद में कॉपीराइट के कई इश्यूज आ जाते हैं। प्रीवियस अपना जो चैनल था Gargi Classes यूपीएससी, वो इसीलिए अपन बंद हो गया था, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। बेसिकली कल मैंने इसलिए नहीं बनाया क्योंकि आ, मेरे बेटे का बर्थडे था, फर्स्ट बर्थडे था, ठीक है। पिछले साल अक्टूबर मंथ से ही डिस्टेबलाइज हुआ था अपना ये डिस्कशन, और तब से लेकर अभी तक बहुत खामियाजा मैं भुगत भी चुका हूँ इस चीज़ को लेकर के। बट यस, अपन कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है, एक साल हो गया, ठीक है। तो आज के जो आर्टिकल्स हैं उनमें हम बात करें, हमारे सामने जो आर्टिकल्स रहने वाले हैं उनमें पहला आर्टिकल तो हम देखेंगे कि यूएसए की या फिर जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उसकी क्या अप्रोच है इस इसराइल हमास अटैक या कॉन्फ्लिक्ट को लेकर के। एक हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया है ना कि सेम सेक्स मैरिज को लेजिटिमेट कंसिडर नहीं किया जाएगा, तो उसको लेकर के एक आर्टिकल है, ठीक है, सेम सेक्स मैरिज से रिलेटेड हो गया। इसके अलावा एक आर्टिकल हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें ये कि जो women empowerment point of view से ये जो नारी शक्ति वंदन अधिनियम पास हुआ है जिसमें 33% रिजर्वेशन की जो बात है वो की गई है, ठीक है, महिलाओं की लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो अब देखेंगे कि इसके क्या मायने हैं। तो एक तरीके से आर्टिकल्स मोर और लेस वो हैं जो हमने पहले डिस्कस कर लिए, बट यस कुछ पॉइंट्स हैं हमारे यहाँ पर ऐड भी होंगे, कुछ एक तरीके से रिमाइंड भी हो जाएंगे। फर्स्ट आर्टिकल है डिप्लोमेसी इन क्राइसिस। होता क्या, अभी रिसेंट टाइम पे यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडन है वो इसराइल की विजिट पे आते हैं। वैसे केवल इसराइल की विजिट पे ही नहीं थे वो, वो जो मॉडरेट अरब नेबर कंट्रीज़ हैं, जैसे इसराइल के आसपास के जो मॉडरेट कंट्रीज़ हैं, जॉर्डन की बात कर लो, सऊदी अरब की बात कर लो, इनसे भी मीटिंग करने का प्रोग्राम था। बट होता क्या है कि जिस टाइम पर विजिट होती है उसी के पैरेलली ये न्यूज़ निकल के आती है कि गाजा स्ट्रिप पे लोकेटेड एक हॉस्पिटल में अटैक होता है और वहाँ पर पेशेंट्स को इंक्लूड करते हुए लगभग 500 लोगों की डेथ हो गई। तो ऐसे में फिर वो इशू जो था वो एक कॉन्ट्रावर्शियल इशू बन गया कि अटैक किसने किया, और इसके चक्कर में फिर इसराइल की विजिट तो हो गई यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन की, बट वो विजिट जो नेक्स्ट थी वो थी जॉर्डन में मीटिंग करवाने की, ठीक है, जिसमें मॉडरेट जो भी लीडर्स हैं, है ना, इस्लामिक वर्ल्ड से मॉडरेट जो लीडर्स हैं उनकी मीटिंग होने वाली थी, उस मीटिंग को फिर कैंसिल करना पड़ा। तो मुद्दा क्या है यहाँ पर कि देखो वेस्टर्न एफर्ट्स क्या है, ठीक है, इस पूरे मुद्दे पे यू इसराइल और हमास के बीच में, तो इसमें कई डायमेंशंस हैं। पहली डायमेंशन तो ये बताई जा रही है एडिटर साहब के द्वारा कि देखो इसराइल के साथ में वेस्टर्न कंट्रीज बिल्कुल क्लियर हैं कि हाँ जी हम आपका साथ देंगे, और ये रिलेटिव सपोर्ट नहीं है, ये एब्सोल्यूट सपोर्ट है, और लगता नहीं है कि आने वाले समय में ये सपोर्ट कम होगा। फिर चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो चाहे यूरोप हो, दोनों अपनी तरफ से पूरा सपोर्ट दे रहे हैं इसराइल को, ठीक है। तो एक तो ये, क्योंकि अभी देखा जाए तो इसराइल जब से बना है 47 से लेकर अभी तक, तब तक जितने भी डेडलीस्ट अटैक हुए हैं इसराइल में उनमें से एक अटैक ये बताया जा रहा है, ठीक है। उसके और उस, उस तब से लेकर अभी तक इसराइल को यूएस और यूरोप की तरफ से खुला सपोर्ट मिल रहा है और वो सपोर्ट है वो कंटिन्यू रहने वाला है। दूसरा पॉइंट ये बताया जा रहा है कि इसराइल को जो सपोर्ट दिया जा रहा है वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा, उसमें साथ साथ में ये भी कोशिश की जा रही है कि इसराइल भी अपनी मॉडरेट अप्रोच को छोड़े नहीं। मतलब ये कि बेंजामिन नेतन्याहू जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इसराइल, उनका स्टेटमेंट ये है कि गाज़ा में अब कोई बचेगा नहीं, ठीक है, या फिर ये कहो कि गाज़ा में जो हमास रहता है उसके जो भी मेंबर इंडिविजुअल्स हैं वो अपने आप को जिंदा लाश समझे। तो वो जो चीज़ है वो कहीं ना कहीं सिग्नल देती है कि गाज़ा को ऑक्यूपाई करने का जो प्रोग्राम है इसराइल का, उसको रोकने की भी कोशिश की जा रही है। बेंजामिन नेतन्याहू जो ब्राज़ील इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको ये बात कही गई है। इसका मतलब ये कि सीधी बात है कि अगर गाज़ा को ऑक्यूपाई करने की गड़बड़ी इसराइल कर लेता है तो यूएसए यहाँ पर एक चीज़ सिखाना चाहता है, वो ये कि बोले जब हमारे ऊपर नाइन इलेवन अटैक हुआ था अलकायदा के लीडर ओसामा बिन लादेन की लीडरशिप में, उसके बाद में हमने क्या डिसाइड किया कि हम अफ़गानिस्तान में तालिबान को ख़त्म कर देंगे, पर बोलो उसमें हमने बहुत पैसा खर्च कर दिया, बहुत लॉस हुआ, हमें कोई आउटकम नहीं मिला। तो बोले इस चीज़ से इसराइल को समझना चाहिए कि गाज़ा में इन्वेड करके हमास को इरेट इरेडिकेट करने की जो प्लानिंग है ना, उस पर एकदम टिपिकली अप्लाई ना करें, नहीं तो बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि इसराइल को सपोर्ट भी मिल रहा है वेस्टर्न कंट्रीज से, प्लस साथ साथ में एक कहते हैं ना कि आ, समझदारी भरी बात है वो भी समझाई जा रही है। तीसरा पॉइंट ये कि गाजा स्ट्रिप में जिस तरीके का ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, ये बात सही है कि इसराइल पे अटैक हुआ और इसराइल में बहुत लोगों की डेथ हुई, बट वहाँ पर गाज़ा में जो रिटेलिएशन अभी इसराइल दिखा रहा है उसके चलते भी वहाँ पर लोग जो है बेघर हो रहे हैं। तो वहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देने की बात की जा रही है और इस चीज़ के लिए इसराइल से भी बात कर रहा है यूएसए और इजिप्ट से भी बात कर रहा है, क्योंकि दोनों बॉर्डर शेयर करते हैं गाज़ा के साथ में और दोनों की तरफ से अगर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुँचे तो अच्छी बात है। फिर बात बताई जा रही है कि वेस्ट जो है वो कतर के साथ में भी एंगेज लगातार कर रहा है। कतर जो कि हमास को सपोर्ट करने वाला मेन कंट्री है, कतर ईरान दोनों के दोनों। अब कतर क्या है कि वहाँ पर हमास के कुछ लीडर्स रहते हैं या ज़्यादातर ये कंट्रीज मतलब कतर में ही हमास के लीडर्स रहते हैं। तो कतर के साथ यूएस इसलिए एंगेज कर रहा है कि जिन लोगों को होस्टेज किया है, that means kidnap करके लेके गए हैं हमास वाले, उनको वहाँ से फ्री करवाया जा सके। तो कतर की जो सिस्टम है, कतर का जो किंग है, उनसे एंगेजमेंट भी कंटिन्यू चल रही है। इसके अलावा यूएस और यूएसए के अलाई कंट्रीज पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इसराइल और अरब स्टेट्स के बीच का डायलॉग है वो एक तरीके से स्टैब्लिश हो। ये तो हमने बार बार डिस्कस भी कर लिया कि ये अटैक नहीं होता तो बहुत बढ़िया रिलेशनशिप की तरफ मूव कर रहे थे जो मॉडरेट अरब्स थे, जैसे कि सऊदी अरब हो गया, यूएई हो गया, इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, इनके साथ में क्या एंगेजमेंट बड़ी अच्छी हो रही थी अब धीरे धीरे, पर ये एकदम से लड़ाई फिर से स्टार्ट होने की वजह से वो जो रिलेशनशिप थी वेस्ट एशिया में, जो शांति स्थापित होने के तरीके दिख रहे थे, वो रुक गए। तो ऐसे में अभी भी पूरी कोशिश की जा रही है कि कि वेस्ट एशिया में शांति स्थापित हो और यूएसए वहाँ पर रोल एक्टिवली प्ले भी कर रहा है। अब देखो यहाँ पर यह भी एक सोचने वाली बात है कि हमास रिजीम, अब ये तो क्लियर है कि गाजा स्ट्रिप से हमास को मोर और लेस ख़त्म करने के लिए जो रेजोल्यूशन लिया है वो ले लिया। अब वहाँ पर नया कौन लीड करने वाला इंडिविजुअल होगा, कौन सा ग्रुप होगा, उसमें केवल इसराइल या यूएसए डिसीजन नहीं ले सकते। वहाँ पर जो मॉडरेट अरब है ना, अरब स्टेट्स हैं, सऊदी अरब, यूएई है ना, इजिप्ट, इनके साथ में भी एंगेज करना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर अब सोशो इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन भी होगा। समाज में बहुत बड़ा एक डिस्ट्रप्शन का काम किया इस लड़ाई ने। इसके अलावा इकोनॉमिक लॉसेज जो हैं, बिल्डिंग जो है वो कब्रिस्तान में कब बदल चुकी हैं, तो वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं शो करती हैं कि यूएसए को इसराइल और बाकी अरब स्टेट्स के साथ मिलकर के गाजा स्ट्रिप में पोस्ट हमास सिचुएशन जो होने वाली है उसके लिए भी काम करने की ज़रूरत है, जो कि कर भी रहा है यूएसए। तो ये कई ऐसी डायमेंशंस हैं जो शो करती हैं कि यूएसए, जिसके लिए कहा जा रहा था कि यूएसए डिक्लाइन कर रहा है, वॉशिंगटन जो है वो वेस्ट एशिया से विड्रॉ कर रहा है, पर आज इस लड़ाई के बाद में वापस से ये साबित हो गया है कि अगर दुनिया में किसी एक देश के पास में ये कैपेबिलिटी है, क्षमता है कि कहीं पर भी लड़ाई हो रही है, पर्टिकुलरली वेस्ट एशिया की हम बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर शांति स्थापित करने का काम कोई कर सकता है तो दैट इज़ ओनली यूएसए। इसका मतलब यूएसए का जो टर्मिनल डिक्लाइन और ये बोला जा रहा था withdrawal of US from West Asia, वो सारी चीज़ें यहाँ पर कैंसिल होती हुई दिखाई देती है। मॉडरेट अरब्स हैं, वो खुद इसराइल के साथ में अब एंगेज करना चाह रहे थे, पर उनकी भी मजबूरियाँ हो गई कि इस्लामिक वर्ल्ड को छोड़ करके अगर वो इसराइल के साथ एंगेज करते हैं तो वैसे उनके साथ इशू आता है। तो इस तरीके की इक्वेशन कहीं ना कहीं डिफिकल्टी क्रिएट कर रही है। पर हाँ, पिछले कुछ दिनों में कुछ अच्छी बातें भी हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक तो जो गाजा में होस्टेज लेकर के गए थे ना इसराइल के लोगों को, बच्चों को, औरतों को, उनको उनको एक तो छोड़ा जा रहा है, कुछ लोगों को छोड़ा गया है, जो कि एक अच्छी बात है। और दूसरी चीज़ कि गाजा में जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आया है उसको भी असिस्ट करने की शुरुआत हो चुकी है। तो ये दो सिल्वर लाइंस भी हम कह सकते हैं कि चलो ठीक है, वर्ल्ड कम्युनिटी कुछ तो गाजा के लोगों के लिए भी अच्छा कर रही है और इसराइल के लोगों को जिनको किडनैप करके ले जाया गया था उनको छुड़ा भी पा रही है। ठीक है, तो इस तरीके से वेस्ट का क्या अप्रोच है वो हमने जाना, प्लस अभी तक क्या सिचुएशन है, यूएसए की रेलेवेंस क्या है और क्या अभी तक कुछ पॉजिटिव दिखा है। ठीक है, इस इस क्राइसिस में। आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगला आर्टिकल है through a narrow lens. Article को लिखा है फैज़ मुस्तफ़ा एंड कुणाल शर्मा जी ने। देखो, दोनों राइटर्स एक चीज़ कह रहे हैं कि अभी क्या है, सेम सेक्स मैरिज को वैलिड करने के लिए केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में। केस का नाम है Supriya Chakraborty versus Union of India. इसमें क्या किया कि L G B T L G B T Q I plus community, ठीक है, इस कम्युनिटी में जो लोग सेम सेक्स रिलेशनशिप रखते हैं उनकी शादी को लीगलाइज करने की रिक्वेस्ट डाली गई थी। सुनवाई हो चुकी थी मई महीने में, बट फाइनली सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया। पांच जजेस की बेंच इसको सुन रही थी, वर्डिक्ट आया तीन दो से और कह दिया कि हम इस तरीके सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज नहीं करते हैं। और साथ में ये भी कहा कि right to marry right to marry is not a fundamental right as per the Indian constitution. तो इस बात को लेकर के यहाँ पर राइटर्स बोल रहे हैं कि ये जो पॉइंट बोला गया ना कि right to marry is not a fundamental right, तो बोले ये ऐसे लगता है जैसे कि हमारे यहाँ पर ट्रेडिशनल जो शादियाँ हुई हैं जिसमें हेटेरोसेक्सुअल रिलेशनशिप की बात होती है, जिसमें लड़का और लड़की शादी करते हैं, बोले उसके ऊपर भी सवालिया निशान उठ गए हैं कि क्या फंडामेंटल राइट नहीं है एक इंडिविजुअल का। खैर, यहाँ पर जो मेन फोकस है वो ये है राइटर्स का कि भाई जिस तरीके से नवतेज सिंह जौहर केस 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने एक लिबरल अप्रोच रखते हुए ये कहा कि सेम सेक्स के इंडिविजुअल्स अगर रिलेशंस में रहते हैं तो उस रिलेशनशिप को आईपीसी की धारा 377 के तहत जो क्रिमिनल माना जाता था उसको सुप्रीम कोर्ट ने हटा करके, धारा 377 को हटा करके और ये कहा कि भाई अब कोई डी मतलब क्रिमिनलाइज्ड रिलेशंस नहीं कंसिडर किया जाएगा अगर कोई होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप में रहते हैं तो। तो बोले जब इतना प्रोग्रेसिव जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में दिया हुआ है तो यहाँ पर ज़रूरत ये थी कि जो इंडिविजुअल्स हैं उन इंडिविजुअल्स को उनकी अपनी ऑटोनॉमी एक्सरसाइज करने का पूरा अधिकार दिया जाता है। तो राइटर तो एक चीज़ ये कह रहे हैं कि नवतेज सिंह जौहर के बाद में ये कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड था कि सुप्रीम कोर्ट एकदम पॉजिटिव रिजल्ट देंगे कि हाँ भाई हम लीगलाइज करते हैं, बट हुआ क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि ये मामला देखो सोसाइटी का है, समाज का है, और इस मामले को टैकल कौन करे, समाज से जो लोग निर्वाचित होकर के आए हैं जिनको हम बोलते हैं एमपीज, तो बोला पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर काम होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट फिर बाद में देखेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है, क्या कहा कि अभी कोई स्टैच्यूट नहीं है, अभी सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्नाइज करने के लिए कोई कानून नहीं है, और जब कानून नहीं है तो हम हमारी तरफ से कोई यहाँ पर स्टेटमेंट नहीं दे सकते, तो बोला पार्लियामेंट जो है वो डिसाइड करेगी। अब यहाँ पर जो ये केस था, इस केस में जो दो दो जजेस थे जिन्होंने ये कहा कि सेम सेक्स मैरिज को हम अप्रूवल दे सकते हैं, क्योंकि तीन दो से आया ना वर्डिक्ट, तीन ने मना कर दिया, दो ने यस कह दिया, पर वही बात मेजोरिटी के हिसाब से देखा जाए तो तीन वालों की बात मानी जाएगी। तो राइटर यहाँ पे बोल रहे हैं कि वो दो जज कौन थे जिन्होंने ये कहा कि सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया जा सकता है। तो एक तो है chief justice of India D Y Chandrachud और दूसरे हैं जस्टिस संजय किशन कौल। दोनों ने मिलकर के ये कह दिया कि देखो आप अगर अपनी यूनियन स्टैब्लिश करना चाहते हो, ठीक है ना, तो उसके लिए आपके पास में ये जो राइट है, this is legal right. आप ध्यान से सुनना इस बात को, मैं पहले भी बता चुका हूँ, this is legal right. बोले right to marry is not a fundamental right, ये एक तो बोल दिया। ये क्यों बोला है, इसके पीछे केस सिंपल ये है कि आप किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी आर्टिकल को उठा करके देखो, जो पार्ट थर्ड में आपके फंडामेंटल राइट्स हैं, उसमें राइट टू मैरी को एक्सप्लिसिटली कहीं पर भी मेंशन नहीं लिखा हुआ कि अलग से बताया है कि राइट टू मैरी जो है आपका मौलिक अधिकार है। ये बात सही है कि आर्टिकल 21 के पार्ट के आर्टिकल 21 के पार्ट के तौर पे राइट टू मैरी को देखा जाता है कि राइट टू मैरी जो है वो एक इंडिविजुअल का इस तरीके से रहता है कि आप अपनी चॉइस के इंडिविजुअल से शादी कर सकते हो, ठीक है। आपको लगता है कि मैं किसी दूसरी जाति की जाति के लड़के या लड़की से शादी करूं, ठीक है, काउंटर पार्ट से शादी करूं, तो उस चीज़ को बोला जब आपने आर्टिकल 21 के पार्ट के तौर पे देखा हुआ है, तो राइटर्स ये बोल रहे हैं कि अब राइट टू मैरी को फंडामेंटली कैसे रिकॉग्नाइज करने की बात कर रहे हो आप। मैं कहने का मतलब ये हुआ कि अगर एक्सप्लिसिटली लिखा हुआ नहीं है तो यहां पर हमें ये देखना होगा कि प्रीवियस जजमेंट्स में तो कहीं ना कहीं right to marry with person of choice, आपने अपनी इच्छा से किसी से शादी करने को अलाउ किया हुआ है, तो इस तरीके से क्या कई कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशन क्रिएट हो गई। अब पर्सन ऑफ चॉइस से अगर आप शादी करना चाहते हो तो फिर आप अगर फीमेल हो तो फीमेल से शादी करो तो क्या इशू आ रहा है आपको, मेल हो तो मेल से क्यों इशू आ रहा है। अब इस चीज़ के लिए हमारे पास में कानून है क्या कोई? अब इसमें सवाल ये था कि देखो स्पेशल मैरिज एक्ट है ना 1954 का, ठीक है, स्पेशल मैरिज एक्ट ऑफ 1954, उसमें ये दिया हुआ है कि एक इंडिविजुअल जो है वो across caste line, across religious line शादी कर सकता है अपने काउंटर पार्ट से। पर यहां पर जो बात बोली गई थी वो बोला गया था ने-, नेचुरल रिलेशनशिप को लेकर के। नेचुरल रिलेशनशिप किसको डिफाइन किया गया है? जहां पर मेल और फीमेल इनके बीच की शादी स्थापित हो, ठीक है। अब यहां पर क्या बोला गया है कि बात ऐसी है कि L G B T Q I A community जो है उस कम्युनिटी में आप क्या कर रहे हो, बोले सेम सेक्स के इंडिविजुअल्स के बीच में रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने की बात कर रहे हो, तो बोले ये चीज़ कहीं ना कहीं सोसाइटी के एक थ्रेड होता है ना, सोसाइटी का जो धागा होता है, सिस्टम होता है, बोले वो बिगाड़ने का काम है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, बोले हम इसमें स्टेटमेंट नहीं देंगे। पर साथ में ये भी बोला कि पांचों जजेस जो थे उनमें नो डाउट तीन ने तो ये बोला कि सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्निशन देने की जरूरत नहीं है, दो ने बोला दिया जा सकता है। पर यहां पर जजमेंट तो हो गया एकदम क्लियर, भाई तीन जनों ने मना कर दिया। तो अब यहां पर एक चीज बड़ी काम की निकल के आई है, वो ये कह दिया कि there is no mention, explicit mention of right to marry as a fundamental right. तो बोले ये चीज जब आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप कैसे इसके लिए फाइट कर सकते हो? बोले इसके लिए आपको क्या दिया हुआ है, आपका ये लीगल राइट है पहली चीज तो। अब लीगल राइट अगर आपका शादी का है, अब सवाल ये है तो लीगल राइट है तो बोले यहां पर सुप्रीम कोर्ट को ज्यादा इन्वॉल्वमेंट दिखाना नहीं चाहिए। इसके लिए तरीका क्या है? इसके लिए देखो समाज के जो प्रतिनिधि हैं, सोसाइटी के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं पार्लियामेंट में बैठते हैं, वो बैठ करके इस मामले पे काम करें। तो इस तरीके से राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि जब आर्टिकल 32 आपके पास अवेलेबल है, आर्टिकल 32 में आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो अपने फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के लिए, ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है उनके बेसिस पे। बट वहीं पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि भाई फंडामेंटल राइट ही नहीं है राइट टू मैरी, तो आर्टिकल 32 का जो प्रोटेक्शन है वो भी खत्म हो गया। दूसरी चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि आर्टिकल 21 के तहत ये बताया हुआ है कि आप अपनी इच्छा के किसी इंडिविजुअल के साथ शादी करो, चाहे वो दूसरे धर्म का हो या दूसरी जाति का हो, उससे अगर शादी करना चाहते हो तो उसको आप स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के तहत पे अलाउ करते हो, और वो जो है वो article 21 that means right to life with dignity या राइट टू लिबर्टी जो है उसी का पार्ट आप देखते हो। तो बोले यहां पर फिर ये मैरिज को आप रिकॉग्नाइज करो, इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी। तो यही चीज बार बार राइटर्स हैं वो सवाल पूछ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से। फिर राइटर्स ये बोलना चाह रहे हैं कि अगर इस तरीके से आप L G B T Q I A community में जो सेम सेक्स मैरिजेज हैं उनको लीगलाइज आप नहीं कर रहे हो तो लव जिहाद का जो इशू है उसको आप कैसे टैकल करोगे, आप ये बताओ। क्योंकि फिर यहाँ पर तो अक्रॉस द रिलीजन जाकर के, अब आप देखो एक तो यहाँ पर लॉजिक ये बताया जा रहा है कि एक तो लड़की लड़की या लड़का लड़का, मान लो कुछ भी हो सकता है ना, सेम सेक्स की बात आ गई तो, तो वहां पर अगर वो अपनी रिश्तेदारी को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वो बाई चॉइस है। और वहीं पर एक इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल जो कि मेल है, मान लो एक्स रिलीजन का, और दूसरी फीमेल है जो कि वाई रिलीजन से है, तो वहां पर बोला है जब मेल और फीमेल के बीच की रिलेशनशिप कंटिन्यू हो रही है और वहां पर यह कहा जा रहा है कि फीमेल को जो है शादी करने के बाद मेल की रिलीजन को फॉलो करना पड़ेगा, इसको फिर हम लव जिहाद का नाम देकर के बोलते हैं। तो आप ये बताइए इस चीज़ को कैसे रोकोगे, क्योंकि स्पेशल मैरिज एक्ट जो है उसमें साफ-साफ ये दिया हुआ है कि अगर मतलब इंटर रिलीजियस या इंटर फेथ रिलेशनशिप स्टैब्लिश होती है, लड़का एक धर्म को फॉलो करता है, लड़की किसी और धर्म को फॉलो करती है, तो ऐसे में आपने स्पेशल मैरिज एक्ट में क्या बोला कि लड़की को वहां पर अपनी जाति या अपना धर्म बदलने की जरूरत नहीं है, अपना जो ओरिजिनल उसका धर्म चल रहा है वो कंटिन्यू कर सकती है। अब सवाल यह है कि यहाँ पर जो लव जिहाद का कॉन्सेप्ट है इसमें क्या होता है कि लड़की के ऊपर दबाव बनता है कि भाई तू तेरा धर्म बदल और लड़के के हिसाब से चल, तो उस चीज़ को फिर कैसा टैकल करोगे जब आप इस तरीके से लिबरल स्टैंड को आप यू टर्न ले रहे हो? क्यों? क्योंकि आपने पुट्टास्वामी केस 2017 में आपने क्या बोला, आ, ये क्या नाम है, women empowerment point of view से राइट टू प्रिवेसी का नाम लिया, या फिर आप कहो कि राइट टू प्रिवेसी का मतलब individual empowerment point of view. Navtej Johar में सेम सेक्स रिलेशनशिप को आपने डीक्रिमिनलाइज कर दिया आईपीसी 377 को हटा करके। इसके अलावा सबरीमाला एक्ट 2018 में महिलाओं को अलाउ किया कि सबरीमाला की मेन जो सैंक्टम सैंक्टोरियम है, मेन जो गर्भगृह है, वहां तक जा सकती हैं ना, जिसमें आप बोल सकते हो कि 10 से 50 साल की औरतों को अलाउ नहीं किया जा रहा था, लड़कियों को, औरतों को, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से बोला कि अलाउ करना चाहिए, इसमें कोई इशू नहीं होता। बट आप यहाँ पर यह आ रही है कि आपने फंडामेंटल राइट ही रिकॉग्नाइज नहीं किया, तो बोले ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, आर्टिकल 32 वाला केस मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ किस तरीके से काम करेगा। नवतेज सिंह जौहर का केस हम ऑलरेडी बातचीत कर ही रहे हैं। फिर आगे राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि देखो कोर्ट ने कोर्ट ने पुट्टास्वामी केस में जब 9 जजेस की बेंच का स्टेटमेंट आता है तो उसमें कहीं ना कहीं ये कहा था कि एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी पे आपने रिलाई किया, आप कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी की बजाय आप ये देख रहे हो कि आपके सोसाइटी में ज़्यादातर लोग क्या हैं, वो हेटेरोसेक्सुअल रिलेशनशिप को, मतलब लड़के लड़की के बीच की रिश्तेदारी को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में आप ये बताओ कि किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को छोड़ करके आप इसमें चले गए, क्या बोलते हैं, मेजोरिटेरियन मोरालिटी में। मेजोरिटेरियन मोरालिटी क्योंकि सोसाइटी में जनरली शादियां किसके बीच में होती है, लड़के लड़की, लड़के और लड़की के बीच में, मेल फीमेल के बीच में। तो बोला आप उस मेजोरिटी को अपहेल्ड करने के चक्कर में ये बोलते हो कि हम जो है यहाँ पर कोई स्टेटमेंट नहीं देंगे।
तो और दूसरी बात ये कि एक इंडिविजुअल का जो अधिकार है कि हाँ वो अपने हिसाब से अपनी यूनियन क्रिएट कर सकता है अपने काउंटर पार्ट के साथ मिलकर के, और वहीं पर वो यूनियन अगर मैट्रिमोनियल यूनियन है तो उसको आप बोल रहे हो कि वो फंडामेंटल राइट का पार्ट नहीं है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं बोले एक पार्शियल ट्रीटमेंट देती हुई दिखाई देती है। आप आर्टिकल 15 उठाओ, आर्टिकल 16 उठाओ, जिसमें सेक्स टर्म जो है उसके लिए साफ साफ बोला है कि सेक्स का मतलब यहाँ पर मेल फीमेल ही नहीं है, इसका मतलब हो गए, मतलब नवतेज सिंह जौहर केस में क्लियर बोला कि इसका मतलब एक यही नहीं है कि इंडिविजुअल जो है वो क-, किस तरीके से बायोलॉजिकली अपने आप को रिप्रेजेंट कर पा रहा है। सेक्स का मतलब ऑल सेक्स वहाँ पर इंक्लूड हो गए, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, या फिर आप कह सकते हो बाई, बाईसेक्सुअल रिलेशंस में बाईसेक्सुअल इंडिविजुअल, वो सारे जिनका मेल फीमेल का आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पा रहे हो, तो उनका भी यहाँ पर इंक्लूजन हो जाता है। 2018 में शफीन जहान केस आता है, उसका जजमेंट देखो, पैराग्राफ नंबर 126 उठाओ, उसमें ये बताया है कि अगर एक इंडिविजुअल अपने हिसाब से अपनी रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहे तो उस केस में एक उस इंडिविजुअल को अगर सोसाइटी के द्वारा डिसअप्रूव किया जाए ना, तो उस इंडिविजुअल के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो पर्सनल लिबर्टी को प्रोटेक्ट कर रहा है, आपकी स्वतंत्रता को प्रोटेक्ट करता है आर्टिकल 21 के आधार पर, चाहे फिर सोसाइटी आपको कितना ही बुरा भला कुछ भी कहे, कोई फर्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब एक इंडिविजुअल की लिबर्टी को आपने उस टाइम पे अपहेल्ड किया सफीन जहान केस में, जिसमें ये कहा गया कि अगर समाज एक्सेप्ट भी ना करे तो भी एक इंडिविजुअल के पास में उसकी freedom of life, freedom of liberty available है। तो आप ये बता, अ, मतलब right to life and right to liberty, freedom of liberty तो एक ही चीज़ होगी, फ्रीडम ऑफ लिबर्टी, ओके। तो राइट टू लाइफ और राइट टू लिबर्टी अगर अवेलेबल है तो फिर वहां पर ऑडियंस का रोल आपने पहले ही डिस्कार्ड किया है, तो अब क्यों ऑडियंस लेकर के आ रहे हो? तो इस तरीके से आर्ग्यूमेंट्स दिए जा रहे हैं बैक टू बैक राइटर्स के द्वारा कि सोसाइटी का नाम लेकर के आपने अपना पल्ला झाड़ लिया कुल मिलाकर के। फिर ये बताया जा रहा है कि स्पेशल मैरिज एक्ट में ये बताया हुआ है कि एक बहुत प्रोग्रेसिव ये अप्रोच है, इसमें inter religion inter caste marriages को आप प्रमोट कर रहे हो, जिससे कि कास्ट और रिलीजन के बीच का जो गैप है उसको हम मैनेज कर पाएँ, वो सारी चीज़ें आप कर रहे हो। बट वही चीज़ है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर मेल फीमेल के बीच में ही चक्कर घूम गया। यहाँ पर आर्टिकल 15 और 16 को ध्यान रख करके काम करने की ज़रूरत थी, जिसमें ये बोला कि एक इंडिविजुअल का जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो उसका खुद का यूनिक है, ठीक है, तो उसमें आप ये नहीं कह सकते कि हेटेरोसेक्सुअल रिलेशनशिप को ही हम कंटिन्यू करने देंगे। वैसे देखो सुप्रीम कोर्ट का भी अपना एक स्टैंड है, सीधी बात है कि भाई कोई कानून बनेगा, कानून बनने के बाद हम बोलेंगे कि क्या बनना है क्या नहीं। और दूसरी यहाँ पर हमें थोड़ा सा ओपनली सोचने की ज़रूरत है। फिर क्या होता है, कुछ एक्सपर्ट्स है ना, कुछ एक्सपर्ट्स अगर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ये बोल देता ना कि हम sexual marriage, same sex marriage को यस कहते हैं, हमारी तरफ से लीगलाइज करते हैं, लेजिटिमेट करार करते हैं, तो फिर एक ग्रुप जो दूसरा होता वो क्या कहता है कि जुडिशियल एक्टिविज्म है। बोले ये मामला जो समाज से जुड़ा हुआ है, शादी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो कि समाज को चलाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी इंडियन सोसाइटी में तो बहुत ज़्यादा। तो उस जगह पे सुप्रीम कोर्ट अगर ये यस यस बोल देते ना इस केस में, तो भी उल्टा मामला होता। बोला आपको किसने अधिकार दिया, आप केवल, आपको केवल चेक करना होता है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कि ये ठीक है कि गलत। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से क्या बोला है कि भाई सीधी बात है, कॉन्स्टिट्यूशन में एक्सप्लिसिटली कुछ लिखा हुआ नहीं है, क्योंकि देखो मैं आपको बार बार बोलता रहता हूँ, आर्टिकल्स हमारे पास में बहुत सारे इकट्ठे होंगे, आपको एक बैलेंस्ड ओपिनियन रखना है। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा उसके पीछे भी आपके पास में आर्ग्यूमेंट्स होने चाहिए। हाँ, अगर एक कॉमन मैन हो जनरली तो आप अपना ऑप्शन, अपना बायसनेस रख सकते हो दिमाग में, बाकी आपको एक बैलेंस्ड अप्रोच रखने की जरूरत है। कमियां भी पता होना चाहिए, अच्छाइयां भी पता होनी चाहिए। राइटर फिर बाद में लास्ट में आते आते बोलते हैं कि राइट टू लिबर्टी है, ठीक है। आप देखो आर्टिकल 21 को इतना एलाबोरेटली डिस्क्राइब किया है सुप्रीम कोर्ट ने, जिसमें right to self determination of gender, right to information, right to privacy, dignity and shelter, right to livelihood, right to forgotten, ये सारे राइट्स आपने आर्टिकल 21 में डाले हैं। तो आप ये बताओ, जब आपने ऑलरेडी इतने सारे वर्डिक्ट दिए हैं तो आर्टिकल 21 में ये भी तो आपने मेंशन पहले किया ना कि आप अपनी चॉइस के किसी इंडिविजुअल के साथ, काउंटर पार्ट के साथ रिलेशनशिप सेटल कर सकते हो। तो बोले यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट एक्शन ले सकता था, स्टेटमेंट दे सकता था। फिर बाद में ये बताया जा रहा है, बोले ये बहुत फ्रस्ट्रेटिंग जजमेंट हो गया, यहाँ पर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट को जजमेंट दे देना चाहिए था। फिर राइटर लास्ट में जाते जाते एक चुटकी मार रहे हैं सुप्रीम कोर्ट पे, वो चुटकी ये है कि बोले सुरेश कौशल, सुरेश कुमार कौशल का जो केस था 2013 का, देखो आर्टिकल 377 है ना सेम सेक्स रिलेशनशिप वाली, एक तो शादी की बात कर रहे हैं, एक होमोसेक्सुअलिटी की बात कर रहे हैं, रिलेशनशिप की। तो आर्टिकल 370 को 2007 से पहले क्रिमिनलाइज कर रखा था। फिर आर्टिकल 300, ये सेक्शन 370 है ना, आईपीसी 370, 377, ठीक है, इसको रिमूव कर दिया गया था फिर सुप्रीम कोर्ट के एक वर्डिक्ट के बेसिस पे। वो वर्डिक्ट आप ढूंढना, कमेंट बॉक्स में बताना। और फिर उसके बाद में सुरेश कुमार कौशल का केस आता है तो उसमें यूटर्न लेता है सुप्रीम कोर्ट और ये कह देता है कि भाई सेम सेक्स रिलेशनशिप जो है उसको क्रिमिनलाइज किया जाता है। फिर 2018 में नवतेज सिंह जौहर केस आता है, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि सेक्शन 370 जो है वो कंप्लीटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो बोला जब आप इस तरीके से ओपनली काम कर रहे हो तो बोला इसमें भी आपको करना चाहिए था एक ओपन सोसाइटी के नाम पर कि अगर लड़का लड़के से रिलेशन रखे, लड़की लड़की से रिलेशन रखे, ठीक है, तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए थी ऐसे सेम सेक्स मैरिजेस को रिकॉग्नाइज करने में। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने एक और एक कहते हैं ना कि ओपिनियन देखा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
अगला आर्टिकल है towards politics of presence. Article को लिखा है विजया लक्ष्मी नंदा और नुपुर रे। देखो मुद्दा है वो ये है कि पार्लियामेंट ने विमेंस रिजर्वेशन बिल, जिसको नारी शक्ति वंदन अधिनियम बोला गया, उसको पारित कर दिया। और इसमें अब क्या है कि जो पॉलिटी में महिलाओं का पार्टिसिपेशन है राज व्यवस्था में, वो बढ़ेगा। आप देखोगे कि इस बिल को लगभग 27 साल की जर्नी पास करनी पड़ी। 1996 में एक अटेम्प्ट लिया गया था, उसके बाद में ये कहीं ना कहीं अप्रूवल ले पाता है। आप देखोगे जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में महिलाओं को रिजर्वेशन देने की बात हो रही थी, है ना, पॉलिटिकल रिजर्वेशन की, तब सरोजिनी नायडू जैसी जो लेडीज थी उन्होंने मना कर दिया था, बोला रिजर्वेशन दे करके महिलाएं बेचारी बन जाएंगी और वो पार्टिसिपेशन में अप टू द मार्क नहीं आ पाएंगी। तो बोला ये चीज़ बिल्कुल भी ठीक नहीं, महिलाओं को वैसे ही लड़ करके फाइट करके आगे आना होगा। ये इनका स्टेटमेंट था। समय बीतता है, महिलाओं को फिर भी जगह नहीं मिलती। तब सुषमा स्वराज जैसी लीडर्स थी, उन्होंने ये कह दिया कि वाकई में महिलाओं के लिए हमें प्रोविज़न करने होंगे। अब आप देखोगे कि पार्लियामेंट हो, सिविल सोसाइटी हो, हर जगह पे हम ये देखते हैं कि कहीं ना कहीं एक ऑब्जेक्शन निकल के आता है अगर महिलाएं लीड रोल प्ले करती हैं। वो ऑब्जेक्शन क्या आता है कि जी इंडियन वैल्यूज़ के हिसाब से महिलाओं को घर में रहना चाहिए। बट वही चीज़ है कि ये कहीं ना कहीं एक ऑर्थोडॉक्सी, एक स्टीरियोटाइप वाली अप्रोच हो गई कि आप पुरानी रूढ़िवादिता में फंसे हुए हो। बट आज का ये जो रिजर्वेशन बिल है, इसके हिसाब से अगर देखें तो दो इंपॉर्टेंट चेंजेस हम देख पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये कि अब मैंडेटरी कोटा हो गया ना 33% कि महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन 33% हो गई। तो आप देखो कि कहीं ना कहीं हमने पॉलिटिक्स ऑफ रेटोरिक को छोड़ करके पॉलिटिक्स ऑफ प्रेजेंस में पार्टिसिपेट पर, मतलब दिमाग लगाया है। Politics of rhetoric that means आप रूढ़िवादिता में उलझे हुए हो। पॉलिटिक्स ऑफ प्रेजेंस का मतलब महिलाओं की उपस्थिति से कितना ज़्यादा फायदा होगा। आपको पता है महिलाओं के पास में सोसाइटी का कितना बड़ा एक एक्सपीरियंस होता है, उनको अगर एम्पावर नहीं किया जाएगा तो हमारा देश ओवरऑल कैसे एम्पावर होगा। कहीं ना कहीं masculinist that means male dominated community रही है पॉलिटिक्स में, तो उसकी जगह महिलाओं को जब मौका मिलेगा तो उनका भी एम्पावरमेंट होता हुआ हमें दिखेगा। कहीं ना कहीं देखा जाए तो महिलाओं को रिकग्निशन मिला भी है, बट ज़्यादातर वेलफेयर स्कीम्स में ही मिला है। जब बात आती है खुद की बात को रखने की तो उसमें कमी देखी गई है। एक एडवोकेट है एनी फिलिप्स, उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था पॉलिटिक्स ऑफ प्रेजेंस का। इसका मतलब ये है कि महिलाओं को भी जब आप उनके एक्सपीरियंसेस के बारे में सोचने का, अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में बताने का अगर मौका दिया जाए तो वो एक बढ़िया मॉडल तैयार करने में हेल्प कर सकती हैं, जो कि आने वाली जनरेशन्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद रह सकती है। तो यही चीज़ बोली जा रही है पॉलिटिक्स ऑफ प्रेजेंस।
दूसरा पॉइंट ये बताया जा रहा है कि महिलाओं ने खुद ने भी एक इग्नोरेंट अप्रोच अपना रखी है कि किस तरीके से उनको इनविजिबल बना रखा है, किस तरीके से उनको मार्जिनलाइज कर रखा है, बहुत पीछे धकेला हुआ है सोसाइटी में। जबकि जब से हम हमारे देश में फ्रीडम स्ट्रगल की फाइट स्टार्ट हुई थी तब से लेकर अभी तक महिलाओं का कंट्रीब्यूशन काबिल तारीफ है। चाहे फिर आप सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उठाओ, खादी मूवमेंट में बात कर लो, स्वदेशी, हर एक चीज़ में कहीं ना कहीं महिलाओं का पार्टिसिपेशन रहा है। तो इस चीज़ के प्रोसेस का ही रिजल्ट रहा है कि आज ये ground breaking legislation ultimately parliament ने पारित कर दिया, अपने आप में बहुत ही ज़्यादा ऐतिहासिक कानून पारित कर दिया। 1974 में टुवर्ड्स इक्वालिटी करके एक रिपोर्ट आती है, उसमें जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटीज़ को हाईलाइट किया गया हमारी सोसाइटी के अलग अलग एस्पेक्ट्स में कि कैसे पॉलिटिक्स में, एजुकेशन में, एम्प्लॉयमेंट में, हर जगह पे एक कहते हैं ना कि डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है, एक लेडी को जो अपनी खुद की फिजिकल ऑटोनॉमी है उसमें कितना कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है, वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं अभी सेटल होती हुई दिखाई दी है। आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी वो भी ट्राइबल विमेन में उसका एक्सटेंशन, तैहत्तरवां और चौहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, जिसके आधार पर आपको आपने देखा कि जो लोकल बॉडीज़ हैं, Panchayati Raj institutions and urban local bodies respectively, उनमें आपने महिलाओं को 33% रिजर्वेशन देने की बात की। ये कहीं ना कहीं लोकल गवर्नेंस में महिलाओं का एम्पावरमेंट करने का काम कर गई। अब देखो ये जो लेजिस्लेशन है, ठीक है, नारी शक्ति अभिनंदन जो अधिनियम है, ठीक है, एम्पावरमेंट वाला, रिजर्वेशन वाला, तो इसमें 2026 की सेंसस होगी, उसके बाद में इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा। इसको थोड़ा सा समय रहते हुए इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। और दूसरी चीज़ ये है कि अब जब 2026 तक अगर सेंसस होती है मान लो, और उसके बाद में मतलब 2026 के बाद में आप जो रीसेटल करोगे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज को कि हाँ भाई महिलाओं को कहाँ कहाँ कितना रिजर्वेशन देना है, तो सवाल ये आता है कि आपके पास में अभी 3 से 4 साल अवेलेबल, 3 साल तो एटलीस्ट अवेलेबल हैं, तो क्यों ना उन 3 सालों को महिलाओं को ट्रेंड करने में आप यूज़ करो, जिससे कि वो ऑटोमेटिकली जब कभी भी रिजर्वेशन का बेनिफिट उठाएंगी तो उनका फ़ायदा हो जाए। कहने का मतलब अभी 2026 तक तो देखो लोकसभा की सीटें आपने फ्रीज कर रखी हैं, है ना, तो आप एक काम करो, 2026 तक का जो टाइम बच रहा है आज से, उसको हम पॉलिटिकल, एजुकेशनल, साइंटिफिकली जितने भी हमारे सोशल डोमेन्स हैं उनमें उनको एम्पावरमेंट मिले, उनको ट्रेनिंग दे दी जाए, जिससे कि फिर वो ऑटोमेटिकली अपने एक्सपीरियंसेस को और अच्छे से शेयर करके बड़े और बढ़िया लॉस बनाने में हेल्प कर पाएंगी। ठीक है, ये जो कॉन्सेप्ट है रिजर्वेशन का, ये 3 ईज पे बेस्ड है। एक तो एंगेजमेंट, महिलाओं को आगे लाने का मौका, एक इमानिसिपेशन, that means उनका जो बैकवर्डनेस का जो सिनेरियो है उनको मार्जिनलाइज किया हुआ उससे आगे लाने का, एम्पैथी दैट मीन्स महिलाओं की परिस्थितियों को समझते हुए उनको साथ में लेना और उनके साथ में मिलके काम करना। तो ये कॉन्सेप्ट जो है कहीं ना कहीं वुमेन एम्पावरमेंट का काम करेगा, हमारे समाज में जो एक तरीके का इनइक्वालिटी का सिनेरियो है उसको करेक्ट करने का काम करेगा। तो इस तरीके से देखो आपके लिए जो मंडे का हमारा वीडियो ड्यू था वो हो गया कवर। अब आपका जो ट्यूसडे का आज का जो वीडियो है वो शाम तक दे दूंगा मैं, पक्की बात है। और वैसे हैप्पी दशहरा, हैप्पी विजयादशमी। अपने अंदर के एविल्स को है आपको किल करना है, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आप अपने आलस को छोड़ दो, एक्यूरेसी लेकर के आओ और लगातार मेहनत करते जाओ। मिलते हैं फिर शाम को, फिर से इसी तरीके से एक वीडियो लेकर के आऊँगा। Thank you very much.